नमस्कार दोस्तों आप विराज कोहली और रोहिट शर्मा में इसे बेहतर कप्तान कौन से खिलाडी को मानते हूँ? कमेंट बॉक्स में बताएं भारतिय टीम ने बांगलादेश को तीन विकेट से हराकर साथ वी बार एश्या कप का फाइनल जीद लिया इस एश्या कप में विराज कोहली ने अपनी बल्लेबाजी और कप्तानी दोनों से सब को प्रभावित किया यह तो आपको पता ही होगा कि विराज कोहली को इस पूरे एश्या कप से बाहर किया गया था इसलिए रमीज राजा ने रोहिट शर्मा से उनकी कप्तानी के बारे में पूछा और कहा कि यदि आपको भविश्य में विराच कोहली की जगध कप्तानी दी जाएगी तो आप कप्तानी करने के लिए तैयार है दोस्तों अगर आप भी रोहिद शर्मा को बेहतरीन कम्तान मानते हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें इसके बाद विराज कोहली ने पर निशाना साध्यते हुए रोहिद शर्मानी कहा कि इसमें मुझे कोई एतराज नहीं है रोहिद शर्मानी कहा कि BCCI कप्तानी को लेकर जो भी फैसला लेगी मैं उसका पालन करूंगा और खिलाडी में कप्तान के तौर पर अपना सो प्रतिशत योगदान भारतिय टीम को दूंगा इसके बाद रोहिद शर्माने विराज कोहली पर बड़ा बयान देते हुए कहा कि विराज कोहली बहतरीन कंप्तान है रोहिद का मानना है कि विराज कोहली के होते हैं उनको कंप्तानी करने की ज़रूरत नहीं है लेकिन फिर भी यदि मुझको कंप्तानी मिलती है तो मैं एक अच्छा कप्तान बनके दिखाऊंगा। रोहिद शर्मानी कहा कि इस एश्या कप में मुझे MS-19 से बहुत कुछ सीखने को मिला और इसी की दमपर में उनको सबसे बेहतरीन कप्तान कह सकता हूं।